Hello friends, welcome all of you on quality and facts. दोस्तों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं वन लाइनर का लेक्चर 12। तो इससे पहले जेपी नारायण को हम देख रहे थे। जेपी नारायण के आगे के कॉन्सेप्ट्स को समझते हैं। जेपी नारायण ने संपूर्ण क्रांति की शुरुआत 1975 में की, जिसमें उन्होंने 5 लाख लोगों को संबोधित किया था पटना के अंदर। तो जेपी नारायण ने इंदिरा गांधी की नीतियों के खिलाफ और उन्होंने जो अपनी पॉलिसीज़ अपनाई थी उसके खिलाफ उन्होंने ये आ, रैली की थी। और इसके अंदर इन्होंने टोटल रेवोल्यूशन, जिसे कहा जाता है संपूर्ण क्रांति का नारा दिया था। उन्नीस सौ तिरपन में जेपी नारायण ने 14 सूत्रीय कार्यक्रम को लागू करने का संसद को सुझाव दिया था, लेकिन जब कांग्रेस ने ये मांग नहीं मानी तो कुछ समय बाद ही उन्होंने पार्टी से खुद को अलग करके पार्टीलेस डेमोक्रेसी की बात की, पार्टीलेस राजनीति की बात की। तो इसके पीछे जो घटना थी पार्टीलेस डेमोक्रेसी की, जो ये बात करते हैं एम एन रॉय की तरह, तो कारण ये था कि 14 सूत्रीय जो उनकी डिमांड थी उसको नहीं माना गया था। जेपी नारायण सबसे पहले क्रांतिकारी विचारधारा के समर्थक बने, यानी पहले वो एक रिवोल्यूशनरी थे, जो कि उनका टाइम पीरियड रहता है 1933 से लेकर 1940। उसके बाद प्रजातांत्रिक समाजवादी बने वो 1940 से लेकर उन्नीस सौ बावन तक। अब उन्नीस सौ तिरपन में क्योंकि इनका आ, आ, आप देख देखते हैं कि उनका कन्फ्लिक्ट हो जाता है कांग्रेस के साथ, तो लास्ट में इन्होंने क्या है, सर्वोदय के सिद्धांत को अपनाया उन्नीस सौ तिरपन से लेकर 1974 तक। सर्वोदय का जो सिद्धांत है वो एक गांधीवादी सिद्धांत है, जिसमें सभी के उदय यानी सभी के कल्याण की बात की जाती है। 1974 तक ये रहे, क्योंकि 1974 के बाद 1975 पहले ही आपको मैंने बता दिया, 1975 के अंदर इन्होंने संपूर्ण क्रांति यानी टोटल रेवोल्यूशन का समर्थन किया था। जेपी नारायण ने सर्वोदय के पांच आधार बताए थे, यानी सर्वोदय पांच आधारों पर टिका होता है, जिसको हम आगे डिटेल में देखेंगे। श्रम आनंद से संबंधित होना चाहिए, यानी labour should be relative to आनंद, यानी हैप्पीनेस, हैप्पीनेस से ये रिलेटेड होना चाहिए। यूएसएसआर, यूएसएसआर की जो फुल फॉर्म है वो है Union of Soviet Socialist Republic. तो सभी को इसकी डेफिनेशन तो पता होगी, लेकिन इसका जो गठन हुआ है, इसका गठन हुआ है 1922 में। क्योंकि काफ़ी लोगों को कंफ्यूजन क्या रहती है कि 1917 में रूस की क्रांति हुई तो 1917 में ही यूएसएसआर बना है, ऐसा नहीं है। यूएसएसआर का गठन हुआ है 1922 के अंदर। यूएसएसआर में 15 देश शामिल थे, जिनका विघटन होने के बाद सीआईएस नामक संस्था बनाया गया। ठीक है, सीआईएस नामक संस्था बनाई गई थी और सीआईएस की जो फुल फॉर्म है वो है कॉमनवेल्थ, कॉमनवेल्थ of Independent States, Commonwealth of Independent States इसे कहा जाता है सीआईएस को। तो उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद ये सीआईएस बनी थी। और अब देखते हैं ये एक कॉन्फेडरेशन था, ये के ये क्या था, एक कॉन्फेडरेशन था, ये फेडरेशन नहीं था, कॉन्फेडरेशन ये था। कॉन्फेडरेशन का मतलब होता है जिससे राज्य अलग हो सकते हैं। इस सीआईएस से अलग होने की सभी को आज़ादी थी, इसलिए इसे कॉन्फेडरेशन कहा गया था। फाइव ईयर प्लान्स यूएसएसआर में 1928 में स्टालिन ने शुरू किए थे। जो हमारी पंचवर्षीय योजना है, हमने पंचवर्षीय योजना यूएसएसआर से ही अडॉप्ट की है और ये स्टालिन ने शुरू की थी यूएसएसआर के अंदर। यूएसएसआर की सेंट्रल सोवियत, जैसे हमारी पार्लियामेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट है, वो दिल्ली में है, वैसे ही यूएसएसआर की सेंट्रल सोवियत यानी केंद्रीय सरकार मॉस्को में स्थापित की गई थी। लाइका, अब देखिए एक कंपटीशन चला था पूंजीवादी देशों में और साम्यवादी देशों में कि सबसे पहले स्पेस पे कौन जाएगा, सबसे पहले स्पेस पे आदमी कौन भेजेगा, जानवर कौन भेजेगा। तो लाइका ये फर्स्ट एनिमे, एनिमल था, एक कुत्ते का नाम ये लाइका था जिसको कि यूएसएसआर ने स्पेस में भेजा था, Laika. Afghan war, Afghan war ये 1979 से लेके 1989 तक चला और इसका जो बेसिक कारण था अफगान वॉर का, यूएसएसआर ने अफगानिस्तान पर नियंत्रण करने का प्रयास किया। यहाँ यूएसएसआर ने अमेरिका समर्थित मुजाहिदीन के खिलाफ युद्ध लड़ा। यानी आप देखते हैं यूएसएसआर ने जब इन्वेड करने की कोशिश की अफगानिस्तान को, तो वहाँ पे क्या है, अमेरिका ने मुजाहिदीन नामक एक संस्था को अपना समर्थन दिया, हथियार दिए और अपने सैनिक भी उनको दिए कि आप यूएसएसआर से लड़िए। हालाँकि बाद में आप देखते हो कि ये मुजाहिदीन एक आतंकवादी संगठन बन चुका है और इसका श्रेय जाता है पूरा का पूरा अमेरिका को, ठीक है। और अंत में क्या होता है, 1989 के अंदर यूएसएसआर को यहाँ से अपनी सेनाएँ हटानी पड़ी थी क्योंकि वो इनका मुकाबला नहीं कर पाए थे, ठीक है। मिखाइल गोर्बाचोव, मिखाइल गोर्बाचोव 1985 में यूएसएसआर के जनरल सेक्रेटरी बने थे और मिखाइल गोर्बाचोव ने दो प्रकार की पॉलिसीज अपनाई थी, जो कि मैं पहले भी आपको बता चुका हूं। अभी आपका ये रिवीजन हो रहा है, आपको मे बी यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। मिखाइल की जो दो प्रकार की पॉलिसी थी, पहली थी ग्लासनोस्ट पॉलिसी। ग्लासनोस्ट का मतलब है ग्लास की तरह पारदर्शी होना, ठीक है, एक जैसे कांच होता है उस, उसकी तरह पारदर्शी होना। इसमें क्या है, फ्रीडम ऑफ स्पीच, सेंसरशिप को इसमें से हटाया गया था, जो सेंसरशिप प्रेस के ऊपर लगाई जाती थी, और पुराने जो रिकॉर्ड थे उसको भी सार्वजनिक इसके द्वारा किया गया था। दूसरी इनकी पॉलिसी थी पेरेस्ट्रोइका। पेरेस्ट्रोइका का मतलब होता है रिकंस्ट्रक्शन एंड रिफॉर्मेशन, ठीक है, रिकंस्ट्रक्शन एंड रिफॉर्मेशन।
तो ये इकोनॉमिक तथा पॉलिटिकल दोनों प्रकार के बदलाव इसके द्वारा किए गए थे, यानी फॉरेन इन्वेस्टमेंट, प्राइवेट बिजनेस को मान्यता दी गई थी। कम्युनिस्ट पार्टी में भी दो से ज़्यादा व्यक्ति चुनाव लड़ सकते थे। पहले क्या था, पहले ओनली एक ही व्यक्ति कम्युनिस्ट पार्टी से चुनाव लड़ता था, जिसका कोई खास मतलब नहीं होता था। ईयर ऑफ रेवोल्यूशन 1989 को जाना जाता है क्योंकि इस वर्ष यूएसएसआर के खिलाफ उसके सहयोगी देशों ने मोर्चा खोल दिया था। तो ईयर ऑफ रेवोल्यूशन जाना जाता है 1989 को, और यहाँ पे स्वतंत्रता की डिमांड की थी जितने भी यूएसएसआर के सहयोगी थे। और उसका कारण क्या था? उसका कारण था गोर्बाचोव की policy perestroika and glasnost. Tiananmen revolution, ये भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तियानमेन रेवोल्यूशन क्या थी? तियानमेन रेवोल्यूशन 1989 में हुई। इसे जून फोर्थ इंसिडेंट या 89 डेमोक्रेसी आंदोलन भी कहा जाता है। बीजिंग में चीन के जो, बीजिंग जो चीन के जो छात्र थे, छात्रों ने साम्यवाद का विरोध किया था, तो इसे जून फोर्थ इंसिडेंट या 89 डेमोक्रेसी मूवमेंट भी कहा जाता है। दिसंबर 1989 जॉर्ज बुश ने कोल्ड वॉर की समाप्ति की घोषणा की थी दिसंबर 89 के अंदर। मोलोटोव रिबेंट्रॉप पैक्ट 1939 के द्वारा बाल्टिक स्टेट्स यूएसएसआर में जुड़े थे। तो कई बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि यूएसएसआर के अंदर बाल्टिक स्टेट किस पैक्ट के द्वारा जुड़े? बाल्टिक स्टेट, आगे हम देखेंगे कि बाल्टिक स्टेट कौन-कौन से स्टेट थे, ठीक है। तो ये था Ribbentrop, Molotov Ribbentrop pact 1939 के द्वारा बाल्टिक स्टेट यूएसएसआर से जुड़े थे। अगस्त कूप, यह कूप सत्ता परिवर्तन का प्रयास था। बेसिकली कूप का मतलब क्या होता है? कूप का मतलब होता है सत्ता को परिवर्तित करने के लिए जो आंदोलन चलाया जाता है, ठीक है। तो यह सत्ता परिवर्तन का एक प्रयास था। 1991 में यूएसएसआर में ये हुआ और इन्होंने यूएसएसआर के विघटन को स्वीकार नहीं किया। साम्यवाद को बचाने की आखिरी कोशिश की गई और इसमें आठ व्यक्ति शामिल थे। आठ नेता ऐसे थे साम्यवाद से जुड़े हुए जिन्होंने स्वीकार नहीं किया कि यूएसएसआर का विघटन हो चुका है और हम अभी भी साम्यवाद को बचा सकते हैं। तो बोरिस जो येल्त्सिन है, बोरिस येल्त्सिन पहले रशियन प्रेसिडेंट है जो 1991 में प्रेसिडेंट बने यूएस रशिया के, क्योंकि यूएसएसआर का विघटन हो चुका है। पहले रशियन प्रेसिडेंट थे। इन्होंने इस अगस्त कूप का क्या है विरोध किया था कि ये जो आठ लोग लड़ रहे हैं जो साम्यवाद को बचाना चाहते हैं बिल्कुल गलत कर रहे हैं।
8 दिसंबर 1991 रशिया, यूक्रेन तथा बेलारूस के राष्ट्रपतियों ने बेलावेझा ट्रीटी की, ठीक है, बेलावेझा ट्रीटी की इन्होंने, जिसके अंतर्गत यूएसएसआर को समाप्त करके सीआईएस बनाई गई, जिसकी फुल फॉर्म मैंने आपको पहले ही बता दी है, कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिपेंडेंट स्टेट। तो ये जो ट्रीटी ऑफ बेलावेझा है, आ, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाती है, क्योंकि 8 दिसंबर 1991 को अब देखिए रशिया, यूक्रेन और बेलारूस, ये तीनों देश पावरफुल देश थे। रशिया तो आपको पता ही है क्योंकि मॉस्को में सेंटर था कम्युनिस्ट पार्टी का, तो इन्होंने ऑफिशियली क्या किया, सीआईएस बनाने की यहाँ पे बात की गई। और दोस्तों 25 दिसंबर 1991 को गोर्बाचोव ने अल्मा अटा डिक्लेरेशन में प्रेसिडेंट पद से इस्तीफा देकर यूएसएसआर के औपचारिक डिसइंटीग्रेशन की घोषणा की थी। तो या यहाँ पे आप देख रहे हो सबसे पहले क्या है, 8 दिसंबर को होता है बेलावेजा ट्रीटी, जिसके अंदर क्या है, सीआईएस बनाने की मांग उठी थी, ठीक है। और इसके ऑलमोस्ट 22 दिन बाद आप देखते हो, 22-23 दिन बाद, 22 तो नहीं है, पंद्रह सोलह दिन बाद क्या होता है, आ, ये ट्रीटी होती है अल्मा अटा डिक्लेरेशन, ठीक है, जिसमें ऑफिशियली डिसइंटीग्रेट किया गया था। जॉर्जिया ने 2008 में सीआईएस की सदस्यता छोड़ दी। दोस्तों ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि सीआईएस कंट्री में कौन-कौन सी कंट्रीज शामिल है या कितनी कंट्रीज शामिल है। तो मैंने आपको पहले ही बताया था कि टोटल 15 ऐसी, ऐसे देश थे, 15 ऐसे देश थे जो रशिया के अंदर शामिल थे, ठीक है, रशिया के अंदर जो शामिल थे, ठीक है। तो रशिया को छोड़ के बाकी बचे 14, क्योंकि रशिया एक इंडिपेंडेंट स्टेट बना तो ये 14 स्टेट बचे। उसमें से क्या है, जॉर्जिया ने 2008 में सदस्यता छोड़ दी। अब ये जो बाल्टिक स्टेट थे, जो 39 के अंदर 1939 में जो आ, आ, रिबन टॉप एक एग्रीमेंट हुआ था, ये बाल्टिक स्टेट थे लातविया और इस्टोनिया। इन दोनों ने क्या है, सीआईएस को ज्वाइन ही नहीं किया था। इन दोनों ने क्या है, सीआईएस को ज्वाइन ही नहीं किया था। 14 में से दो देश ऐसे हैं जिन्होंने शुरू से ही बोला था कि हमने नहीं जाना है किसी सीआईएस में, तो बचे आपके 12 स्टेट, ठीक है। और उसके बाद क्या होता है, ये जो बेलावेजा ट्रीटी है, बेलावेजा ट्रीटी में जो टोटल देशों, 10 देशों ने साइन किए थे, लेकिन सीआईएस में अब 9 ही देश रह चुके हैं क्योंकि जॉर्जिया 2008 में छोड़ के चला गया था। तो यहाँ पे कंक्लूजन क्या है आपके लिए, सीआईएस में क्या है, टोटल 10 देशों ने हस्ताक्षर किए थे जो ऑफिशियल मेंबर बने थे सीआईएस के, तो वो थे टोटल 10, और जॉर्जिया 2008 में छोड़ के चला गया, तो सीआईएस में टोटल देश बचे 9। और इस जो एस्टोनिया और लातविया है, इन्होंने तो ज्वाइन ही नहीं किया था, हस्ताक्षर ये क्यों करेंगे, ठीक है।
दो देशों यूक्रेन और तुर्क तुर्कमेनिस्तान ने ट्रीटी को साइन तो किया था, लेकिन रेटिफाई नहीं किया तो ऑटोमेटिकली ये तो उसमें ऐड नहीं होंगे, नौ ही बचे ना आपके, क्योंकि दो देशों ने इन्होंने साइन नहीं किया, इसमें रशिया और आप देखते हैं जॉर्जिया इसमें नहीं है तो टोटल ये नौ बचे। कम्युनिटेरियनिज्म कम्युनिटेरियनिज्म जॉन गॉडविन के प्रयासों से 1941 में एक विचारधारा के रूप में उपजा। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए who is the father of communitarianism समुदायवाद के पिता कौन है तो ये है John Godwin. Political spectrum political spectrum क्या होता है? इस तरीके से एक पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम बनाया जाता है, जिसमें राइट हैंड साइड को होती है right wing party right wing party और लेफ़्ट साइड को होती है लेफ़्ट विंग पार्टी ठीक है? और सेंटर में होती है सेंट्रिक पार्टी। जैसे राइटिस्ट पार्टी आप देखोगे, इंडिया के अंदर बीजेपी है, लेफ्टिस्ट पार्टी देखेंगे तो साम्यवादी दल है, सेंट्रिक पार्टी देखोगे तो कांग्रेस है, ठीक है? ये होता है पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम। और पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम है जो ऑफिशियली ये जो ऑफिशियली तो नहीं कहेंगे, जो सबसे पहले पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम है, ये फ्रांस फ्रेंच रेवोल्यूशन के दौरान सामने आई। क्योंकि इसमें क्या है, जो एक संसद बुलाई गई थी और संसद में इस तरीके से जो लोग लेफ्ट साइड बैठे थे वो लोग क्या है, सुधार करना चाह रहे थे। राइट साइड में ऐसे लोग बैठे थे जो चाह रहे थे कि हमने क्या है, पहले जैसा ही वातावरण बना के रखना है, हमें कोई भी सुधार नहीं चाहिए। तो यहाँ से ये जन्मी थी political spectrum. Government intervention in economy की अवधारणा जॉन मेनार्ड कीन्स ने प्रतिपादित की। अब गवर्नमेंट इंटरवेंशन का मतलब क्या होता है, जितने भी प्रकार की इकोनॉमी है, जितने भी प्रकार के उत्पादन किए जाएँगे, बड़ी-बड़ी जितनी भी कंपनियाँ हैं, उसको गवर्नमेंट के अधीन रखना पड़ेगा ताकि शोषण की व्यवस्था उत्पन्न ना हो, पूंजी एक आदमी के हाथ में ना चली जाए। तो ये जॉन मेनार्ड कीन्स ने प्रतिपादित किया था। लेफ्ट विंग पॉलिटिकल पार्टीज का उदाहरण आपको आ, देखने को मिलेगा डेमोक्रेटिक पार्टी। यूएसए की जो डेमोक्रेटिक पार्टी है वो एक आ, लेफ्ट विंग पार्टी है। यूके की आप लेबर पार्टी को देखेंगे तो वो भी एक लेफ्ट विंग पार्टी है, और भारत की साम्यवादी पार्टी को देखोगे तो वो भी एक लेफ्ट विंग पार्टी है। फ्रांस की नेशनल फ्रंट और यूएसए की रिपब्लिक पार्टी, जिससे डोनाल्ड ट्रंप संबंध रखते हैं, ये राइट विंग पार्टी है। इंडिया की अगर बात करें तो बीजेपी राइट विंग पार्टी है, ठीक है।
थाईलैंड व जापान आज भी मोनार्की को समर्थित करते हैं। तो आप सभी को ये तो पता होगा कि ब्रिटेन के अंदर मोनार्की है, लेकिन इसके साथ साथ थाईलैंड और जापान में भी मोनार्की आज आज के टाइम में है। स्कैंडिनेवियन कंट्रीज स्कैंडिनेवियन कंट्रीज कहा जाता है नॉर्वे को, स्वीडन को, फिनलैंड को, डेनमार्क को, स्विट्जरलैंड भी इसके अंदर शामिल है, ठीक है, स्विस भी इसके अंदर शामिल है। तो ये जो कंट्रीज हैं इन्हें सोशल डेमोक्रेसी कहा जाता है। ये समाजवाद के उदाहरण हैं और इन्हें क्या है, सोशल डेमोक्रेसी भी कहा जाता है। और आप देखोगे ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में ये टॉप पे रहती है, ठीक है। और यहाँ पे भ्रष्टाचार जो इंडेक्स लागू किया जाता है उसमें भी ये सबसे नीचे है, यानी यहाँ पे भ्रष्टाचार भी सबसे कम है। कार्ल मार्क्स मूलतः एक हिस्टोरियन थे। बेसिकली कार्ल मार्क्स क्या थे, एक हिस्टोरियन थे। लेनिन वैनगार्ड पार्टी डिक्टेटरशिप के समर्थक थे, यानी मार्क्स की तरह ये मजदूरों की तानाशाही नहीं बल्कि साम्यवाद की तानाशाही से, तानाशाही की बात करते हैं, यानी साम्यवादी पार्टी की तानाशाही अगर होगी तभी साम्यवाद को हासिल किया जा सकता है। मजदूरों के अंदर वो विवेक नहीं है, उनके अंदर वो एबिलिटी नहीं है कि वो साम्यवाद को स्थापित कर सके, ऐसा मानना था लेनिन का। तो ये वैनगार्ड पार्टी का इनका सिद्धांत है। Single party system, single party system अभी आप देखोगे तो चाइना में है साम्यवादी पार्टी, क्यूबा में है, लाओस में है, नॉर्थ कोरिया में है, वियतनाम में है। तो ये सारे देश क्या है, साम्यवादी देश है जहां पे सिंगल पार्टी सिस्टम चल रहा है। फांसीवाद, फांसीवाद आत्मनिर्भर अर्थव्यवस्था की बात करता है, सेल्फ रिलायंस इकोनॉमी की बात करता है, यानी हम क्या है, सेल्फ रिलायंस होंगे, आत्मनिर्भर भारत, सॉरी आत्मनिर्भर जर्मनी की बात करते थे, आत्मनिर्भर इटली की बात करते थे, यानी कि इटली के बाहर से ना तो कोई प्रोडक्ट मंगाया जाएगा, सारे के सारे प्रोडक्ट इटली में ही बनेंगे, ना ही एक्सपोर्ट किया जाएगा पदार्थों को, यानी हम क्या है अपने दम पर पूरा का पूरा करेंगे, दुनिया के ऊपर हमें निर्भर नहीं रहता रहना है। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट है फांसीवाद का। मार्क्स जहां राजनीतिक, सामाजिक या आर्थिक शोषण होगा, मार्क्स कहते थे जहां राजनीतिक, सामाजिक या आर्थिक शोषण होगा वहीं क्रांति होगी। इसके विपरीत ग्रामशी ने इसे अस्वीकार किया और कहा जहां और कहा जहां शोषित वर्ग बुद्धिजीवी सक्रिय होंगे क्रांति वहीं होगी। यानी जो लोग शोषित हो रहे हैं, जिन लोगों का शोषण हो रहा है, जिन देशों में वो लोग जागृत होंगे वहीं पे क्रांति होगी। ऐसा जरूरी नहीं है कि जहां पे आर्थिक शोषण ज्यादा होगा वहां पे क्रांति होगी।
लेनिन क्रांति, लेनिन के अनुसार क्रांति मानवीय प्रयासों के द्वारा समय से पूर्व और किसी भी प्रकार की व्यवस्था में लाई जा सकती है, भले ही वो समाजवादी देश हो, भले ही वो पूंजीवादी हो या डेमोक्रेटिक देश हो, हर जगह क्रांति लाई जा सकती है और समय से पहले। ऐसा नहीं है जैसा कि कार्ल मार्क्स बोल रहे थे कि क्रांति टाइम के अनुसार आएगी जब शोषण बहुत ज़्यादा बढ़ेगा। लेनिन के अनुसार क्रांति में इकोनॉमिक कारकों के साथ साथ आइडियोलॉजिकल कारक कारक भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं, यानी आइडियोलॉजी भी इसमें ज़रूरी होती है। तो यहाँ पे आप देखोगे मार्क्स की बिल्कुल इन्होंने कटाक्ष किया है मार्क्स के ऊपर, क्योंकि मार्क्स ने कहा था कि इकोनॉमिक कारण ही है जिनके कारण क्रांति होती है। मार्क्स क्रांति, मार्क्स कहते हैं क्रांति स्वाभाविक है, शोषण जितना बढ़ेगा क्रांति की संभावनाएँ भी उतनी ही बढ़ेगी, जिसको कि लेनिन और ग्रामशी ने स्वीकार किया था। लेनिन के अनुसार द्वंद्ववाद सामाजिक प्रक्रियाओं के साथ साथ नेचुरल साइंस में भी होता है। तो आपने देखा कार्ल मार्क्स कहते थे कि जो डायलेक्टिकल है, डायलेक्टिक्स जो है वो क्या है, इकोनॉमी के अंदर होता है, प्रोडक्ट के अंदर डायलेक्टिक होता है। लेकिन यहाँ पे लेनिन ने कहा कि इकोनॉमी के साथ साथ सोशल साइंस के साथ साथ नेचुरल साइंस में भी डायलेक्टिकल प्रोसेस हमें देखने को मिलती है। Treaty of Westphalia, treaty of Westphalia Europe के, यूरोप में 30 साल के गृह युद्ध के बाद 1648 में हुई थी और यहीं से राज्यों की प्रभुसत्ता के सिद्धांत के साथ साथ राज्यों को कानूनी मान्यता भी दी गई थी। तो ये क्वेश्चन कई बार कई तरीके से रिपीट हुआ। क्वेश्चन इस तरीके से पूछा जा सकता है कि ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया कब हुई, तो ये हुई 1648 में। या पूछा जाता है ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया किससे रिलेटेड है, तो ये है प्रभुसत्ता के सिद्धांत से रिलेटेड। या फिर आगे आपके पास पूछा जाएगा कि कानूनी मान्यता किस ट्रीटी के अंदर राज्य को दी गई, तो वो दी गई ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया 1648 के अंदर। <coughs> सॉरी, ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया में राज्यों के चार अंग अपनाए गए और कॉन्सेप्ट ऑफ लीगल सॉवरेनिटी इसके अंदर दिया गया। पहले ही आपको बता चुका हूं। ईयू, ईयू का मतलब है यूरोपियन यूनियन, और यूरोपियन यूनियन में ब्रेग्जिट के बाद 27 देश रह जाएंगे। तो ब्रेग्जिट का जो ये चला था कि ब्रिटेन बाहर हो रहा है यूरोपियन यूनियन से, तो अभी तक बाहर नहीं हुआ है ऑफिशियली। तो अभी कितने देश है, 28। जैसे ही ब्रेग्जिट हो जाता है, ब्रिटेन एग्जिट हो जाता है, तो 27 देश इसमें बचेंगे। English school of international relation को वेस्टफेलियन मॉडल भी कहा जाता है। तो वेस्टफेलियन मॉडल है English school of international relation.
Three key element of realism, realism के जो तीन की एलिमेंट होते हैं जिनके आधार के ऊपर रियलिज्म टिका है, पहला है स्टेटिज्म, दूसरा है सर्वाइवल और तीसरा है सेल्फ हेल्प। स्टेटिज्म का मतलब होता है जो स्टेट होता है, स्टेट ही मुख्य करता है, स्टेट ही मेन एक्टर होता है इंटरनेशनल रिलेशन में, और स्टेट के, आप कह सकते हैं स्टेट की उन्नति राष्ट्रहित ही सर्वोपरि होता है। दूसरा है सर्वाइवल, यानी इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के अंदर सर्वाइवल अगर आपको करना है तो शक्ति को आपको बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है, अपनी पावर को बढ़ाना पड़ेगा और नेशनल इंटरेस्ट को आपको सिक्योर करना पड़ेगा। और सेल्फ हेल्प का मतलब है कि कभी भी अपनी रक्षा के ऊपर ना तो हमें निर्भर रहना चाहिए इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन पे, ना ही किसी ट्रीटी पे, हमें खुद ही अपनी हेल्प करनी पड़ेगी, खुद ही हमें सशक्त होना पड़ेगा। तो ये तीन की एलिमेंट है रियलिज्म के। क्लासिकल रियलिज्म का जो दौर माना जाता है, क्लासिकल रियलिज्म 1945 तक रहता है। 1945 में जब आपने देखा, उन्नीस सौ उनतालीस से लेके 1945 तक जो सेकंड वर्ल्ड वॉर चलता है, इसके कारण क्या होता है, क्लासिकल रियलिज्म की आलोचना शुरू हो जाती है और क्लासिकल रियलिज्म में चेंज होते हैं। <clears throat> और उसके बाद उन्नीस सौ उनतालीस से लेके 1979 तक चलता है आपका मॉडर्न रियलिज्म। अब आप ये मत सोचिए कि 1945 यहाँ पे दिया है तो यहाँ पे उन्नीस सौ उनतालीस क्यों दिया है, यहाँ तो 1946 से होना चाहिए था। दोस्तों ऐसा है, ये जो सिद्धांत होते हैं ये पैरेलल भी चलते हैं। आइडलिज्म आज भी है, ऐसा मत सोचिए आपकी आइडलिज्म आज भी नहीं, आज नहीं है। आइडलिज्म विचारधारा आज भी है, रियलिज्म आज भी है जो उस टाइम थी, ठीक है। तो क्लासिकल रियलिज्म भी चल रहा था और नियो रियलिज्म भी चल रहा था, लेकिन इसकी जो आप बोल सकते हैं लोकप्रियता कम हुई थी, 1945 से इसका विघटन शुरू हो गया था, ठीक है। नियो रियलिज्म का जो सिद्धांत है ये 1979 के बाद ज़्यादातर हमें देखने को मिलता है और इसे स्ट्रक्चरल रियलिज्म भी कहा जाता है। थ्यूसीडाइडस जो है, थ्यूसीडाइडस क्लासिकल रियलिस्ट माने जाते हैं और इन्होंने बुक लिखी है ऑन पेलोपोनेशियन वॉर, और ये रियलिज्म की एक बहुत ही अच्छी क्लासिकल टेक्स्ट माना जाता है। तो कई बार ये क्वेश्चन कई तरीके से पूछा गया है कि who is the writer of Peloponnesian war, या ऑन वॉर किसने लिखी है, ऑन पेलोपोनेशियन वॉर किसने लिखी है, क्लासिकल रियलिस्ट में इनमें से कौन कौन से हैं, तो मैच करने के लिए भी कई बार ये क्वेश्चन आया है। क्लासिकल रियलिस्ट के अंदर जो थिंकर आते हैं, थ्यूसीडाइडस आते हैं, इंडिया के कौटिल्य आते हैं, हॉब्स आते हैं, रूसो आते हैं, मोंटेस्क्यू आते हैं। उसके बाद आप देखते हो मॉर्गेंथौ, मॉर्गेंथौ जो यहाँ पे दिया है ये भी क्लासिकल रियलिस्ट के अंदर आते हैं।
नियो रियलिज्म को स्ट्रक्चरल रियलिज्म भी कहा जाता है। इसकी मूल मान्यता है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति अनेक संरचनाओं से संचालित होती है। तो आपने structural functional approach comparative politics की मेरी वीडियो देखी होगी, उससे आपको समझ आ गया होगा कि उसमें मैंने आपको बताया था कि स्ट्रक्चर जो होते हैं, स्ट्रक्चर एक राज्य है वो डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रक्चर के आधार पे चला होता है और हर स्ट्रक्चर का अपना एक फंक्शन होता है। उसी तरीके से स्ट्रक्चरल रियलिज्म भी बोलता है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में भी कई स्ट्रक्चर होते हैं, उसमें इकोनॉमिक स्ट्रक्चर होता है, उसमें पॉलिटिकल स्ट्रक्चर होता है, उसमें कल्चरल होता है, उसमें सोशल होता है, कई स्ट्रक्चर होते हैं जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स को संचालित करती है। ठीक है, और केनेथ वॉल्ट्ज जो है, केनेथ वॉल्ट्ज फादर माने जाते हैं स्ट्रक्चरल रियलिज्म या नियो रियलिज्म के, इन्हीं से इसकी शुरुआत होती है। तो theory of international politics Kenneth Waltz की ये बुक है और इसी के अंदर इन्होंने नियो रियलिज्म या स्ट्रक्चरल रियलिज्म का सिद्धांत दिया है। लिबरलिज्म का मानना है कि इकोनॉमी ही पावर है। लिबरलिज्म जो सिद्धांत है, उन्होंने बोला इकोनॉमी ही पावर है, इकोनॉमी के आधार पर ही आप क्या कर सकते हैं, एक वर्ल्ड पावर बन सकते हैं, जिसका रियलिज्म ने बिल्कुल विरोध किया था। नियो रियलिज्म ने भी इसका विरोध किया कि इकोनॉमी के आधार पर आप देश की रक्षा नहीं कर पाते हो, आपको मिलिट्री की ज़रूरत पड़ती है, आपको हथियारों की ज़रूरत पड़ती है, आपको आइडियोलॉजी की भी ज़रूरत पड़ती है। आप एक इकोनॉमी के ऊपर डिपेंड नहीं रहिए, आप वर्ल्ड ट्रेड के ऊपर डिपेंड ना रहिए। Main assumptions of neo realism. Neo realism की जो बेसिक अजम्पशन है, मेन अजम्पशन है, सबसे पहली बात तो इन्होंने कहा कि ह्यूमन नेचर की खराबी के से दुनिया में अस्थिरता नहीं है, जैसा कि कहा गया था आइडियलिज्म के द्वारा। आइडियलिज्म या आइडियलिज्म कहता था, सॉरी, आइडियलिज्म ने ये नहीं कहा, ये कहा था रियलिज्म ने। रियलिज्म ने रियलिज्म ने कहा था कि वर्ल्ड के अंदर अस्थिरता क्यों है। रियलिज्म कहता है क्योंकि ह्यूमन नेचर खराब है, ह्यूमन नेचर खराब है, इसलिए क्या है, वर्ल्ड के अंदर कायोस रहता है, वहाँ पे अस्थिरता रहती है। लेकिन नियो रियलिज्म ने रियलिज्म के इस कॉन्सेप्ट को नकार दिया। उन्होंने कहा ह्यूमन नेचर की खराबी से दुनिया में अस्थिरता नहीं है, ये struggle of struggle for power की वजह से है। ठीक है, स्ट्रक्चरल, क्योंकि जो स्ट्रक्चर है वो अनार्किकल है, कोई भी विश्व सरकार नहीं है वर्ल्ड के अंदर। जब विश्व सरकार नहीं है that's mean anarchy वहां पे है, कोई भी सरकार नहीं है। और यही कारण है कि हमेशा आ, दुनिया में अस्थिरता रहती है। I hope आपको ये कॉन्सेप्ट समझ आ गया होगा। बाकी इसको आगे डिटेल में हम देखेंगे अगर आपको समझ नहीं आया। नियो क्लासिकल रियलिस्ट पावर में डोमेस्टिक पावर पॉलिटिक्स भी अहम हिस्सा रखती है। अगर सरकार मजबूत होगी तभी देश सुरक्षित रहेगा। तो ये नियो क्लासिकल रियलिस्ट का क्लासिकल आप यहाँ पे देख पा रहे हो, क्लासिकल का मतलब है इन्होंने क्या है, क्लासिकल जो रियलिज्म का सिद्धांत था उसको भी अपनाया और उसमें इन्होंने कुछ संशोधन किए और उसको इन्होंने प्रस्तुत किया। इन्होंने बोला कि पावर तो जरूरी है लेकिन पावर के साथ साथ डोमेस्टिक पॉलिटिक्स भी जरूरी है, ठीक है। उदारवादी चिंतक, उदारवादी चिंतक माने जाते हैं मॉन्टेस्क्यू, जॉन लॉक, इमैनुअल कांट और वुड्रो विल्सन। तो इन्होंने इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के अंदर अपने सिद्धांत दिए हैं, ठीक है। तो ये उदारवादी चिंतक है। यूएस, जर्मनी व रशियन, जो रशिया है, लीग ऑफ नेशन के सदस्य नहीं थे। आप यहाँ पे देख सकते हो लीग ऑफ नेशन जो कि 1919 में बनी, 1919-1920 में जो लीग ऑफ नेशन बनी उसके अंदर ना तो यूएस था जो कि वर्ल्ड पावर था उस टाइम, ना ही उसमें जर्मनी था, ना ही उसमें रशिया थे। तो आप समझ सकते हैं कि जो मुख्य कर्ता थे, जो मेन एक्टर थे, जो कि पावरफुल स्टेट थे, वो लीग ऑफ नेशन में नहीं थे, इसलिए लीग ऑफ नेशन एक वीक ऑर्गेनाइजेशन साबित हुई। नियो लिबरलिज्म के अनुसार व्यक्ति व देश कोऑपरेशन प्रिजनर्स डायलेमा की वजह से करते हैं। नियो लिबरलिज्म कहता है, अब यहाँ पे लिबरलिज्म की बात हो रही है, लिबरलिज्म का मतलब होता है आइडियलिज्म, जो आइडियल बात करते हैं, ठीक है। तो इन्होंने बोला कि देश क्या है, व्यक्ति या देश कोऑपरेशन किस वजह से करते हैं, प्रिजनर डायलेमा की वजह से करते हैं। प्रिजनर डायलेमा का मतलब क्या होता है, मैं आपको गेम थ्योरी के अंदर वो मैंने आपको पहले ही बता दिया है। प्रिजनर डायलेमा का मतलब है, फॉर एग्जांपल ये यहाँ पे दो कैदियों को दो अलग-अलग जेलों में गिरफ्तार किया है जिन्होंने एक ही जुर्म किया है। दो कैदी है, कैदी ए और कैदी बी, ये दोनों प्रिजनर्स हैं और दोनों को अलग-अलग जेल में डाला गया है और एक ही, अ, पुलिस है, एक पुलिस है जो पहले ए के पास जाएगी और ए से पूछेगी आप सच सच बता दीजिए कि आप दोनों ने क्या क्राइम किया है, ठीक है। अगर ये ए से पहले पूछेगी, अगर आपने सच सच बता दिया कि आपने ये क्राइम किया है, कैसे आपने ये क्राइम, क्राइम किया है, तो आपको छोड़ दिया जाएगा, आपको क्या है, छोड़ दिया जाएगा। और अगर आप नहीं बताते हो और आपके सामने वाला सच बता देता है तो बी को छोड़ दिया जाएगा और आपको गिरफ्तार कर दिया जाएगा। और बी के सामने भी यही कंडीशन रखी जाती है कि आप सच सच बताइए कि आपने जुर्म किया था या नहीं किया था, ठीक है। अगर आप बता देते हो तो आपको छोड़ दिया जाएगा और ए को सजा दी जाएगी। तो ये एक प्रकार का डायलेमा, एक प्रकार की दुविधा इन कैदियों के सामने आ जाती है और दोनों सच यहाँ पे बता देते हैं। तो यहाँ पे क्या है, अगर ए और बी, अगर ए और बी दोनों सच नहीं बताते तो जेलर ये बोलता है कि वो तो प्रूव ही नहीं होएगा फिर। अब इसने भी सच नहीं बोला, इसने भी सच नहीं बोला, दैट्स मीन वो प्रूव ही नहीं हुआ इनका जुर्म, तो इन दोनों को ही छोड़ दिया जाएगा। और यही बेसिक अजम्पशन है नियो लिबरलिज्म का कि प्रिजनर डायलेमा अगर ख़त्म होगा, प्रिजनर डायलेमा की स्थिति अगर बनी रहेगी तो दोनों देशों को क्या करना पड़ेगा? सहयोग करना पड़ेगा एक दूसरे के साथ, तभी दोनों का लाभ होगा। टेंजिबल पावर, अब नेशनल पावर के बारे में भी आपको ये टॉपिक लगा है। टेंजिबल पावर को हार्ड पावर भी कहा जाता है, जिसे मिलिट्री, जैसे कि मिलिट्री और economic power, hard power, tangible power, hard power जो कि आप, आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, ठीक है। और इंटेंजिबल पावर को कहा जाता है सॉफ्ट पावर, जैसे कि देश की आइडियोलॉजी, एजुकेशन, ठीक है, सिटीजन्स की एजुकेशन, उनका चरित्र, इसे कहा जाता है टेंजिबल पावर। जितनी सशक्त आपके देश में आइडियोलॉजी होगी, एजुकेश, एजुकेटेड जितने ज़्यादा लोग होंगे तो आपकी पावर भी उतनी ज़्यादा होगी। इसे इंटेंजिबल पावर कहा जाता है क्योंकि यहाँ पे डायरेक्ट फोर्स का प्रयोग नहीं किया जा रहा है, शक्ति का प्रयोग नहीं किया जा रहा है, बल्कि लोगों की एजुकेशन का यहाँ पे लाभ उठाया जा रहा है। Short range foreign policy, short range foreign policy उन्हें कहा जाता है कि कम से कम समय में बहुत ही जल्दी उसको अचीव आपको करना है, उसे कहा जाता है शॉर्ट रेंज फॉरेन पॉलिसी। और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉलिसी होता है जिन्हें जल्द से जल्द प्राप्त किया जाना चाहिए, जैसे कि युद्ध से सुरक्षा, तो जल्दी से जल्दी आपको क्या है एक्शन लेना पड़ेगा, तो ये शॉर्ट रेंज फॉरेन पॉलिसी से कहा जाता है। मिडल रेंज फॉरेन पॉलिसी, ये क्या दूसरी प्राथमिकता होती है फॉरेन पॉलिसी की। जैसे कि पहली तो आपकी होगी कि आपको क्या है प्रोटेक्शन फ्रॉम वॉर, लेकिन इकोनॉमी को भी आपको स्ट्रांग होना चाहिए। अगर आपकी इकोनॉमी स्ट्रांग नहीं होगी, वहाँ पे आप देख सकते हैं, वहाँ पे भुखमरी फैल जाती है या फिर लिविंग स्टैंडर्ड लोगों का गिर जाता है, तो वो भी बहुत ख़राब है। इसलिए दूसरा लक्ष्य होना चाहिए मिडल रेंज फॉरेन पॉलिसी का कि इकोनॉमी और लिविंग स्टैंडर्ड को उठाया जाए। Long range foreign policy, long range का मतलब है जिन्हें लंबे समय में अचीव किया जाएगा। अभी आज ना मिले कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप 10 सालों में, 50 सालों में या 100 सालों में उसको अचीव करने की कोशिश करते हैं, जो कि ज़्यादा ज़रूरी नहीं होते हैं। फॉर एग्जांपल आइडियोलॉजी को स्प्रेड करना और अपने देश के कल्चर को दूसरे दुनिया तक स्प्रेड करना, ये लॉन्ग रे, ये आपकी लॉन्ग रेंज फॉरेन पॉलिसी का उदाहरण है। फॉरेन पॉलिसी के बेसिक जो मॉडल होते हैं वो तीन मॉडल होते हैं। पहला है रैशनल मॉडल, दूसरा होता है ब्यूरोक्रेटिक मॉडल और तीसरा होता है इंडिविजुअल मॉडल। रैशनल मॉडल वो मॉडल होता है जिसमें आप क्या है इस प्रकार से फॉरेन पॉलिसी को निर्धारित करते हैं, जिसमें आप क्या है रैशनल व्यक्तियों को रखते हैं, बुद्धिजीवी व्यक्तियों को रखते हैं, आप कूटनीतिज्ञों को इसमें रखते हैं और उनके साथ बैठ के चर्चा करते हैं और अपनी फॉरेन पॉलिसी को बनाते हैं। ब्यूरोक्रेटिक फॉरेन पॉलिसी वो होती है जिसमें नौकरशाही ही फॉरेन पॉलिसी को हमारी बनाती है, और इंडिविजुअल मॉडल होती है जिसमें नेता लोग इंडिविजुअली फॉरेन पॉलिसी का निर्माण करते हैं। इसके बाद देखिए एक वॉल्जार ने कॉन्सेप्ट दिया था, माइकल वॉल्जार ने, जस्ट वॉर डॉक्ट्रिन तो इसको देखते ही कहाँ से आया था। जस्ट वॉर डॉक्ट्रिन ये एक ईसाई मान्यता है, ये क्रिश्चियन मान्यता है और सेंट ऑगस्टाइन ने तीन सौ चौवन से 430 जिनका पीरियड रहा है, ऑगस्टाइन ने, Augustine provides a foundation of just war theory. Just war का मतलब होता है किसी सही चीज़ के लिए युद्ध ना चाहते हुए भी करना पड़ता है, जैसे नाजी जर्मनी व इटली के इटली के मुसोलिनी के खिलाफ युद्ध लड़ा गया था। तो आप समझ सकते हैं जस्ट वॉर का मतलब होता है कि कई बार ऐसी परिस्थिति आ जाती है जब ना चाहते हुए भी युद्ध करना पड़ता है तानाशाही के खिलाफ। वाणिज्यवाद, वाणिज्यवाद को कहा जाता है मर्केंटिलिज्म और ये इकोनॉमी का एक पुराना कॉन्सेप्ट है और यूरोप में सोलहवीं शताब्दी से लेके अठारहवीं शताब्दी तक ये रहा। मर्केंटिलिज्म का मतलब वही होता है जो फांसीवाद का मतलब होता था। ये सरकार की सेल्फ हेल्प पॉलिसी होती है, इसमें डोमेस्टिक प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट होने से बचाया जाता है और कृषि की जगह इंडस्ट्री को लाया जाता है। तो फांसीवाद की सेल्फ हेल्प पॉलिसी से ये काफ़ी डिफरेंट है क्योंकि इसमें क्या है, बस एक्सपोर्ट से बचाया जाता है, इंपोर्ट आप बाहर से कर सकते हो। और इसमें क्या है, कृषि की जगह इंडस्ट्री को ज़्यादा प्राथमिकता दी जाती है मर्केंटिलिज्म में, क्योंकि इंडस्ट्री ऐसी आपकी होती है जिससे आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिल सकता है एग्रीकल्चर के मुकाबले। एब्सोल्यूट एडवांटेज थ्योरी जो है इकोनॉमिक्स के अंदर दी है, ये दी है एडम स्मिथ ने। एब्सोल्यूट एडवांटेज का मतलब होता है कि आपके सामने अगर दो प्रोडक्ट दिए गए हैं, दो प्रोडक्ट में से उस प्रोडक्ट को चुनना जिसमें आपको हर हाल में लाभ हो, एब्सोल्युटली आपको उसका एडवांटेज मिले। ठीक है, दूसरा है जो थ्योरी है, दूसरी थ्योरी है कंपैरेटिव एडवांटेज थ्योरी, और कंपैरेटिव एडवांटेज थ्योरी दी है डेविड रिकार्डो ने, और डेविड रिकार्डो कहते हैं कंपेयर करके वह प्रोडक्ट चुनो जिसमें ज़्यादा लाभ हो। फॉर एग्जांपल आपके पास प्रोडक्ट ए है, प्रोडक्ट बी है, ये आपके पास रेडमी का फ़ोन है और ये आपके पास रियलमी का फ़ोन है, इसके बीच आपको कंपेयर करना है और आपको देखना है कि किससे मुझे ज़्यादा लाभ होगा, उसी को आप चुनोगे। तो ये डेविड रिकार्डो ने दी है। आईएफसी, आईएफसी का, आईएफसी का मतलब होता है इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन, और ये प्राइवेट सेक्टर की कंपनी को घाटे से उबरने के लिए लोन देता है। सेम उसी की, उसी की तरह दूसरी एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसे कहा जाता है MIGA, multiple investment guarantee agency, और ये भी प्राइवेट सेक्टर में हुए घाटे को लोन देती है। प्राइवेट सेक्टर के जो सेक्टर है उसको घाटे से उबारने के लिए ये लोन देती है।
Preventing preventing diplomacy preventing diplomacy का मतलब है यदि आपको पता है कि कोई युद्ध होने वाला है या कोई घटना घटने वाली है तो आप नुकसान को कम करने के लिए ये डिप्लोमेसी यूज करते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपको पता है Indo Pak war, Indo Pak dispute चला है इंडो पाक के बीच, इंडिया और पाकिस्तान के बीच, तो आपको पता है कि पाकिस्तान आक्रमण करने ही वाला है, तो आप क्या करोगे, इस प्रकार से प्रिवेंटिव डिप्लोमेसी को अपनाओगे कि आपको कम से कम नुकसान हो, आप पहले ही इस तरीके का प्रावधान वहां पे कर लेंगे। पब्लिक डिप्लोमेसी, पब्लिक डिप्लोमेसी का मतलब होता है कि सामने वाले देश को खुश करना। पब्लिक डिप्लोमेसी जैसी कि हमारी बांग्लादेश के साथ चली है, हमारी नेपाल के साथ है, हमारी श्रीलंका के साथ है, क्योंकि हमारे को क्या है, इंडिया को क्या माना जाता है, दादा माना जाता है कि ये तो एशिया का दादा है, डर के रहते सारे लोग, सारे देश, ठीक है। तो इंडिया क्या है, इस प्रकार की पब्लिक डिप्लोमेसी उन देशों के साथ करता है कि सामने वाले देश हम हमसे आतंकित ना हो और हमारे साथ सहयोग करें। Treaty of Versailles, treaty of Versailles जो है ये उन्नीस सौ उन्नीस सौ उन्नीस और 1920 में हुई है और विल्सन ने 14 सूत्री कार्यक्रम इसमें लाया था और 14 सूत्रीय जो कार्यक्रम था इसे आइडियलिज्म का शुरुआत भी मानी जाती है इस 14 सूत्रीय कार्यक्रम से। और उसकी एक जो पॉइंट बोल सकते हैं, एक सूत्र बोल सकते हैं, वो थी नो सीक्रेट डिप्लोमेसी। क्योंकि जब सीक्रेट डिप्लोमेसी आप अपनाओगे तो सामने वाला क्या है, सामने वाला हमेशा इस आशंका में रहेगा कि पता नहीं क्या प्लान मेरे खिलाफ बना रहा होगा। और क्योंकि 1914 से पहले सीक्रेट डिप्लोमेसी अपनाई जाती थी, इसीलिए 1914 का ये फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ था, ठीक है। और 14 सूत्रों में से चौदहवां जो सूत्र था वुड्रो विल्सन का, वो था वर्ल्ड पार्लियामेंट, यानी एक वर्ल्ड पार्लियामेंट होगी जो कि अभी तक स्थापित नहीं की गई है। अभी भी अनार्किकल वर्ल्ड आप देखते हो, कोई भी वर्ल्ड पार्लियामेंट नहीं है। मुनरो डॉक्ट्रिन, मैंने आपको सारी डॉक्ट्रिन पिछली वीडियो में बता दी थी, I hope आपको याद होगी। मुनरो डॉक्ट्रिन जो नॉन इंटरफेरेंस इन अमेरिका, यानी अमेरिका में यूरोपीय देश बिल्कुल भी इंटरफेरेंस नहीं करेंगे, ना ही हम उनके मामलों में हस्तक्षेप करेंगे। तो ये पॉलिसी लगभग 100 साल बाद 1917 में खत्म हुई, जब यूएसए क्या है वर्ल्ड वॉर वन के अंदर कूद गया था, ठीक है। रशियन पॉलिश वॉर ये 1920-21 में हुआ था और ये फर्स्ट एग्जाम्पल था जब लीग ऑफ नेशन फेल हुआ था, एल ओ एन फेल हुआ था। रशियन पॉलिश वॉर जब हुआ था तो लीग ऑफ नेशन इसमें कुछ भी नहीं कर पाया, ना उसने कुछ बोला, और इससे क्या है, काफ़ी देशों को उत्साह मिला कि नहीं ये तो किसी काम का नहीं है लीग ऑफ नेशन।
उसके बाद आप देखते हैं इसका फेलियर, लीग ऑफ नेशन का फेल, फेलियर, जो कि ग्रीस और टर्की के बीच वॉर हुआ था, इसमें भी बिल्कुल फेल हुआ था, कोई भी अच्छी भूमिका ये नहीं निभा पाया। उसके बाद आप देखते हो द कॉर्फू इंसिडेंट. कॉर्फू जो इंसिडेंट है ये 1923 में हुआ था। The Corfu incident was a 1923 diplomatic and military crisis between Greece and Italy, और इसमें भी लीग ऑफ नेशन कोई अहम भूमिका नहीं निभा पाया था, ये भी फेलियर माना जाता है लीग ऑफ नेशन का। उसके बाद नेक्स्ट फेलियर है लीग ऑफ नेशन का मंचूरिया अफेयर, ये 1931 से लेके 1933 के बीच हुआ था। इसमें क्या है, जो मंचूरिया एरिया था चाइना के अंडर, उस मंचूरिया एरिया के ऊपर जापान ने अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया था। उसके बाद आप देखते हो राइनलैंड क्राइसिस। राइनलैंड क्राइसिस जो था वो 7 मार्च 1936 को शुरू हुआ था, जब जर्मन सैन्य बलों ने वर्साय के और लोकार्नो की संधि के प्रत्यक्ष उल्लंघन में राइनलैंड में प्रवेश किया था। ठीक है, उसके बाद आप देखते हो Spanish civil war. Spanish civil war ये भी लीग ऑफ नेशन इसमें भी कुछ भी नहीं कर पाई थी। ठीक है, 1936 से उन्नीस सौ उनतालीस के बीच हुआ था। दोस्तों ये डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि स्पेनिश क्राइसिस कब हुआ, कॉर्फू इंसिडेंस कब हुआ, मंचूरिया अफेयर कब हुआ, तो आपने डेट्स याद रखनी है। स्पेनिश गृह युद्ध स्पेन की रिपब्लिकन सरकार के खिलाफ सैन्य विद्रोह था, जिसे देश के भीतर रूढ़िवादी तत्वों द्वारा समर्थित किया गया था। जब एक प्रारंभिक सैन्य तख्ता पलट, तख्ता पलट यानी कूप, सैन्य तख्ता पलट पूरे देश का नियंत्रण जीतने में विफल रहा, तो एक खूनी गृह युद्ध शुरू हो गया जो दोनों पक्षों के बीच बहुत ही क्रूरता से लड़ा गया। राष्ट्रवादियों को विद्रोही के रूप में यहाँ पे देखा गया, क्योंकि जो राष्ट्रवादी नेता थे उन्होंने फासिस्ट, इटली के फासिस्ट और नाजी जर्मनी के आ, से सहायता ली थी। तो आप देखते हैं इंडिया में भी राष्ट्रवादियों की आलोचना इसी आधार पे की जाती है कि राष्ट्रवाद अंततः फांसीवाद में कन्वर्ट हो जाता है, और साम्यवाद की आलोचना इसलिए की जाती है कि आ, साम्यवाद भी एक तानाशाही में कन्वर्ट हो, हो जाता है। The Munich pact, Munich pact क्या था? म्यूनिक पैक्ट 1938 में हुआ। म्यूनिख समझौता या म्यूनिख बैटराल 30 सितंबर 1938 को म्यूनिख में संपन्न हुआ, जिसे Nazi Germany, United Kingdom, French Third Republic और इटली के साम्राज्य ने लागू किया।
इसके द्वारा चेकोस्लोवाकिया के सुडेटन क्षेत्र पर जर्मनी का कब्जा हुआ। म्यूनिक पैक्ट क्या था? म्यूनिक पैक्ट जो था, इसे आप कह सकते हैं वर्ल्ड वॉर का शुरुआती चरण है, वर्ल्ड वॉर की नींव रखने वाला एक तरीके का पैक्ट है। इसके अंदर क्या हुआ, जर्मनी ने क्या किया, यूनाइटेड किंगडम यूके के साथ, फ्रांस के साथ और थर्ड रिपब्लिक और इटली के साथ इस तरीके से एक पैक्ट किया, समझौता किया कि अगर मैं इटली, अगर मैं चेकोस्लोवाकिया के ऊपर आक्रमण करता हूं तो आप लोग कुछ भी नहीं बोलोगे। और इन लोगों ने बोला भी कुछ नहीं। बाद में आप देखते हो कि धीरे-धीरे हिटलर की हिम्मत बढ़ने लगी और सेकेंड वर्ल्ड वॉर में वो कन्वर्ट हो गया। लीग ऑफ नेशन में फ्रांस, इंग्लैंड डोमिनेंट थे। अब आपको मैंने पहले ही बता दिया, उसमें ना तो रशिया था, उसमें ना जर्मनी था, उसमें ना यूएसए था। इसमें जो प्रभावशाली थे, जिनकी इसमें डोमिनेंस थी, वो थी फ्रांस और इंग्लैंड की। और इस तानाशाही से लीग ऑफ नेशन के सभी देश बहुत ज़्यादा असंतुष्ट थे, इसीलिए लीग ऑफ नेशन यहाँ पे असफल रहा। अटलांटिक चार्टर, अटलांटिक चार्टर में रूजवेल्ट और चर्चिल ने सेल्फ डिटर्मिनेशन का सिद्धांत प्रतिपादित किया था। सेल्फ डिटर्मिनेशन का मतलब होता है कि वर्ल्ड वॉर टू जो चल रहा है, वर्ल्ड वॉर टू के बाद सेल्फ डिटर्मिनेशन का सिद्धांत अपनाया जाएगा। ये राज्य की अपनी इच्छा होगी, उनकी सेल्फ डिटर्मिनेशन होगी कि वो पूंजीवाद में मिलना चाहे, वो साम्यवाद में मिलना चाहे, वो स्वतंत्र रहना चाहे, वो जिस भी प्रकार की सरकार अपना चाहे, अपनाना चाहे, ये उनकी सेल्फ डिटर्मिनेशन है, उनकी अपनी मर्जी है। ठीक है। यूएन चार्टर का जो चैप्टर 12 है वो ट्रस्टीशिप से संबंधित है। हालांकि ट्रस्टीशिप की जो संस्था है, पार्ट है, ऑर्गन है यूएनओ का, ऑलमोस्ट ये निष्क्रिय हो चुका है। ठीक है। कमेटी नंबर 24, ये क्वेश्चन भी एक बार डायरेक्टली पूछा गया था कि कमेटी नंबर 24 किससे संबंधित है। कमेटी नंबर 24 बनाई गई थी 1960 में और ये डीकोलोनाइजेशन से संबंधित है कि वी उपनिवेशवाद से ये रिलेटेड है। यूएस की कंटेनमेंट नीति उन्नीस ट्रूमैन ने अपनाई। कंटेनमेंट नीति है कि जो यूरोप का जो साम्राज्य है, सॉरी ये आपका रशिया का जो साम्राज्य है, यूएसएसआर का जो साम्राज्य है, वो आगे बढ़ रहा है, उसको कंटेन करना हमने, उसको क्या कंटेनमेंट यानी उसको रोकना है, वो है कंटेनमेंट की नीति। ट्रूमैन ने ये उन्नीस में अपनाई थी और इसी के चलते, इसी कंटेनमेंट नीति के चलते Berlin blockade after Truman doctrine, यानी ट्रूमैन ने जो ये डॉक्ट्रिन दी थी उसके बाद क्या है, बर्लिन की घेराबंदी कर ली गई और उसके बाद जर्मनी का विभाजन आप देखते हो, जर्मनी और इटली के बीच क्या है, सॉरी जर्मनी जो आपका ईस्ट जर्मनी था और वेस्ट जर्मनी था, इसके बीच 1961 के आसपास दीवार भी खड़ी कर दी गई थी।
Korean crisis. Korean crisis basically 1950 से लेकर 1955 के मध्य ये हुआ था। इसका बेसिक कारण क्या था वो आप देख लीजिए। कोरिया युद्ध उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया के बीच एक युद्ध था। 25 जून 1950 को ये शुरू हुआ और ये शुरू तब हुआ जब उत्तर कोरिया ने दक्षिण कोरिया के ऊपर हमला कर दिया था। जो द्वितीय विश्व युद्ध था, सेकेंड वर्ल्ड वॉर था, उसके अंत में सोवियत संघ और अमेरिका ने 15 अगस्त 1945 को कोरिया को साम्राज्यवादी जापानी औपनिवेशिक नियंत्रण से मुक्त करा दिया था और दोनों इसे अपने अपने गुट में शामिल करना चाहते थे। तो जो नॉर्थ वाला था, नॉर्थ वाला कम्युनिस्ट ने अपने कंट्रोल में ले लिया था और साउथ वाला पूंजीवादियों ने, तो इन दोनों के बीच ये वॉर चला 1950 से 55 के बीच। यूएसएसआर न्यूक्लियर एक्सप्लोजन 1949, आप देखोगे यूएसए ने सबसे पहला न्यूक्लियर एक्सप्लोजन यानी परमाणु परीक्षण किया था और पहला विस्फोट किया था 1945 पे नागासाकी और हिरोशिमा के ऊपर, और दूसरा परमाणु परीक्षण किया उन्नीस सौ उनचास में यूएसएसआर ने, और तीसरा परीक्षण किया था चाइना ने उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ बासठ या चौसठ के अंदर ये किया था। मैंने आपको पहले बता दिया पहले की वीडियो में, तो उसको एक बार आप देख लीजिए। ग्लासबोरो समिट, ग्लासबोरो समिट जो हुआ था ये उन्नीस सौ सतासठ में हुआ था और इसने डिटेंटे को जन्म दिया था। डिटेंटे, डिटेंटे या देतांत का मतलब होता है जो कोल्ड वॉर चल रहा था, कोल्ड वॉर में शिथिलता आना, शिथिलता आना यानी कोल्ड वॉर में नरमी आना, सॉफ्टनेस आना, कोल्ड वॉर धीमा पड़ गया था ग्लासबोरो समिट के बाद। अब ये निक्सन की जो डॉक्ट्रिन है वो मैंने आपको बता दी थी और निक्सन डॉक्ट्रिन से जुड़ा ये एक पॉइंट और है जो आपने उसमें ऐड करना है। निक्सन डॉक्ट्रिन में लिंकेज स्ट्रेटजी को अपनाया गया था। इसमें हेनरी किसिंजर तथा यूएस के राष्ट्रपति निक्सन, निक्सन ने यूएसएसआर तथा चाइना को न्यूक्लियर तथा इकोनॉमिक क्षेत्र में कोऑपरेशन के लिए प्रोत्साहित किया था। ठीक है। लिमिटेड टेस्ट बैन ट्रीटी, इसे एलटीबीटी कहा जाता है, लिमिटेड टेस्ट बैन ट्रीटी, और इसी को पीटीबीटी यानी पार्शियल टेस्ट बैन ट्रीटी भी कहा जाता है। ये 10 अक्टूबर उन्नीस को हस्ताक्षरित की गई थी, 10 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरसठ को, तिरसठ को। Cuban missile crisis, Cuba missile संकट जिसे उन्नीस सौ बासठ में अक्टूबर संकट के रूप में भी जाना जाता है, कैरिबियन संकट या मिसाइल स्केयर के रूप में भी इसे जाना जाता है। संयुक्त राज्य अमेरिका और सोवियत संघ के बीच क्यूबा में सोवियत बैलिस्टिक मिसाइल की तैनाती शुरू कर दी गई थी और तेरह दिनों तक का ये टकराव था जो कि शांतिपूर्ण तरीके से हल किया गया। अभी इसके पीछे कारण क्या था, क्यूबन मिसाइल संकट आया क्यों था, उसको आगे हम डिटेल में देखेंगे।
Vietnam war. Vietnam war, Vietnam युद्ध इंडो, इसे द्वितीय इंडो चाइना युद्ध के रूप में भी जाना जाता है। इंडो चाइना का मतलब इंडिया और चाइना नहीं है, इंडो चाइना का मतलब है इंडो चाइना के अंदर तीन देश शामिल हैं, जो है वियतनाम, लाओस और कंबोडिया। वियतनाम, लाओस और कंबोडिया को कहा जाता है इंडो चाइना। इंडिया और चाइना नहीं, वियतनाम, कंबोडिया और लाओस। ठीक है। यह वियतनाम में अमेरिकी हस्तक्षेप के खिलाफ 1 नवंबर 1955 से लेके 30 अप्रैल 1975 यानी 20 साल तक ये चला था। ठीक है। और ये जो संघर्ष था ये था वियतनाम, लाओस और कंबोडिया के मध्य। नॉर्थ वियतनाम, जैसा कि पहले ही आपको बता चुका हूं, नॉर्थ वियतनाम वियतनाम कम्युनिस्ट था और साउथ वियतनाम को 1975 में कम्युनिस्ट बना दिया गया, उसका भी इन्वेजन किया गया। पहले क्या था, नॉर्थ वाला ही जो आपका वियतनाम है ये था कम्युनिस्ट, और नॉर्थ ने साउथ के ऊपर आक्रमण करके इसको भी कम्युनिस्ट बना दिया। ठीक है। कार्टर डॉक्ट्रिन, कार्टर डॉक्ट्रिन में एक पॉइंट और आप जोड़ लीजिए। कार्टर डॉक्ट्रिन 1980 के आसपास आया था और यूएसए ने पर्शियन गल्फ को बचाने के लिए हर प्रकार की फोर्स का प्रयोग करने की बात की थी, हालांकि पहले आपको बता चुका हूं। लास्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ तिरासी में यूएसएसआर को रीगन ने इविल एम्पायर कहा था। तो इविल एम्पायर रीगन ने किसे कहा था? इविल एम्पायर कहा था, शैतान साम्राज्य कहा था यूएसएसआर को। ठीक है, तो ये था आपके आज के 100 क्वेश्चन। I hope आपको ये यूजफुल रहे, रहे होंगे। Thank you, thanks for watching.